Hello ji and welcome back to my channel. हम एज़ यूजुअल अपनी favourite place in the town में आए हैं, जहांगीर का मकबरा। ये पीछे आसिफ जहाँ का मकबरा है। और आज की video है आ, उन लोगों के लिए जो क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि P T A approved iPhone और जो P T A approved Sharp Aquos के और सोनी वगैरह के जो फ़ोन्स आते थे वो क्यों नहीं आ रहे, और जो बॉक्स पैक फ़ोन्स हैं वो पाकिस्तानी मार्केट में रिलीज़ क्यों नहीं हो रहे न्यू। फॉर एग्जांपल ओप्पो का Reno eight Pro और reno eight series जो है वो इंडिया समेत पूरी दुनिया में रिलीज़ हो चुकी है, लेकिन पाकिस्तान में तकरीबन पिछले छः से आठ माह से कोई भी नया फ़ोन लॉन्च नहीं हुआ किसी भी कंपनी का, सैमसंग का या किसी भी कंपनी का फ़ोन लॉन्च नहीं हुआ, including iPhone fourteen pro max. उसकी रीज़न है इम्पोर्ट बैन। जो करंट गवर्नमेंट है शहबाज शरीफ साहब की, उन्होंने इम्पोर्ट पर बैन लगाया है और स्मार्टफोन्स और जो मेन टारगेट है कार्स और स्मार्टफोन्स हैं, स्मार्टफोन्स पर टैक्स लगाया। कुछ कुछ छोटे फ़ोन्स की मैन्युफैक्चरिंग नहीं मैन्युफैक्चरिंग नहीं असेंबलिंग हो रही थी पाकिस्तान में, वो असेंबलिंग भी ख़त्म हो चुकी है क्योंकि जो पार्ट्स थे वो भी इवेंचुअली प्लांट्स को इंपोर्ट ही करने पड़ रहे थे, इसलिए नए फ़ोन जो असेंबल होते थे वो भी बंद हो चुके हैं। और जो नए स्मार्टफोन्स लॉन्च हुए हैं, नई सीरीज़ जो लॉन्च हुई हैं, for example Oppo Reno eight series, वो पाकिस्तान में नहीं आ सकती, इसलिए क्योंकि यहाँ पर इंपोर्ट बैन लगा हुआ हुआ है। और आप लोगों को अगर याद नहीं है तो आईफोन थर्टीन सीरीज़ जब लॉन्च होनी थी पिछले साल, उस वक्त ऑफिशियली मर्सेंटाइल पैसिफिक के ताउन के साथ पाकिस्तान में आईफोन थर्टीन सीरीज़ को ऑफिशियली लॉन्च किया गया था, P T A approved. इस साल आईफोन फोर्टीन सीरीज़ लॉन्च हुई है, लेकिन पाकिस्तान में ऑफिशियल कोई ऐसा इवेंट नहीं हुआ क्योंकि सारे के सारे फ़ोन आपको नॉन पीटीए ही मिल रहे हैं और एक लाख चालीस हज़ार के करीब उसका टैक्स हुआ पड़ा है। आईफोन फोर्टीन pro max का टैक्स एक लाख चालीस हज़ार रुपये हुआ है आईडी कार्ड पर, और ना ही उसकी कोई ऑफिशियल लेवल पर कोई लॉन्चिंग हुई है, क्योंकि इससे एक तो मर्सेंटाइल पैसिफिक टाइप की जो बाहर की कंपनीज़ हैं जो पाकिस्तान में आकर इन्वेस्ट कर रही थी वो बहुत डिस्करेज हो रही हैं और भी बहुत से बिजनेस डिस्टर्ब हुए हैं। लेकिन मेरा जो चैनल है वो ऑब्वियसली स्मार्टफोन्स की बेस पर है, तो स्मार्टफोन्स की इंडस्ट्री टोटली इस वक्त डंप जा रही है इस इंपोर्ट बैन के बाद। और दूसरा, जो लोग iPhone P T A approved iPhone जो ढूंढ रहे हैं, वो मैंने पिछली वीडियोस में बताया था कि जिनके पास आईफोन pta approved मौजूद हैं वो संभाल कर रखें, वो उनको सेल आउट ना करें, उनकी जो प्राइस वैल्यू है वो बहुत ज़्यादा बढ़ने वाली है। तो इवेंचुअली ये छोटी सी अपडेट देनी थी कि अभी फ़िलहाल आप ज़्यादा जल्दी करेंगे तो आपको P T A approve iPhone मिल जाएंगे, लेकिन वो रिपेयर शुदा होंगे, ओ एल एक्स पर मिल जाएंगे। मार्केट्स में जो पड़े हैं वो डेफिनेटली एक एक दो दो बार सेल हो चुके हैं और उनकी बैटरी हेल्थ भी ख़त्म हो चुकी हुई हैं, उनके अंदर जो है कुछ फॉल्ट्स भी हो सकते हैं। तो बेहतर यही है कि वेट कर लें या नॉन पीटीए आईफोन ख़रीद कर उसके साथ कोई दूसरा फ़ोन ख़रीद लें जिसमें सिम चल सके। नॉन पीटीए को आप व्हाट्सएप वगैरह के लिए यूज़ कर सकते हैं। Do as मतलब जैसे जैसे आपकी फेवर बनती है वैसा करें, लेकिन फ़िलहाल जल्दी ना करें आईफोन को ख़रीदने में या कोई डिब्बा पैक फ़ोन ख़रीदने में, क्योंकि इवेंचुअली जब ये इम्पोर्ट बैन लिफ्ट होगा तो धड़ाधड़ बहुत स्पीड से आईफोन्स भी पीटीए अप्रूव पाकिस्तान में आएंगे और नए स्मार्टफोन्स भी डिब्बा पैक वाले पाकिस्तान में बड़ी स्पीड से रिलीज़ होंगे। तो आज की video यहीं तक थी, मिलते हैं अगली video में, तब तक अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।